Serial punyashlok ahilyabai के आज के एपिसोड में दिखाया जाता है कि मैना बाई वाड़े को देखकर बोलते हैं कि इतना बड़ा वाड़ा। तो गौतमा भाई बोलते हैं कि आपको पसंद आया, अंदर से देखोगी? तो मैना बोलते हैं कि हाँ। तो गौतमा भाई बोलते हैं कि तो आइए चलिए हमारे साथ। लेकिन तभी यहाँ पर दुष्यंत आता है और बोलता है कि रानी साहब एक खुशखबरी है, छोटी रानी की जीत हुई, रानो जी और उसके साथियों को हमारी सेना ने गिरफ्तार कर लिया है। छोटी रानी और मल्हारराव सरकार अपनी सेना के साथ वाड़े की ओर प्रस्थान करने के लिए तैयार हैं। और तभी गौतमा भी बोलते हैं कि देखा, मैना बाई के कदम पड़ते हमें खुशखबरी मिली, सच में आपकी बेटी के कदम बहुत ही भाग्यशाली हैं। और वो मैना बाई से बोलती है कि हम आशा करते हैं कि तुम मालराव की ज़िंदगी में आ जाओगी ना, तो उसकी ज़िंदगी बदल जाएगी। और इसके बाद दिखाया जाता है एक आदमी शमशेर के पास आकर खबर देता है। तो यह सुनकर शमशेर गुस्से में आ जाता है और बोलता है कि क्या कहा, रानो जी छिप गया, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? तो वो आदमी बोलता है कि जी सरकार, रानो जी के साथ साथ बाकी सरदारों ने भी नाक रगड़ कर मल्हारराव सरकार के सामने माफ़ी मांगी। तो यह सुनकर शमशेर गुस्से में आ जाता है। और इसके बाद दिखाया जाता है मल्हारराव ahilya से बोलते हैं कि आगे की कार्रवाई हम तुकोजी के साथ मिलकर पूरी कर लेंगे, तुम वाड़े में लौट जाओ। तो ahilya बोलते हैं कि नहीं बाबा साहब, मैं काम को अधूरा छोड़कर कैसे जा सकती हूँ। तो मल्हारराव बोलते हैं कि लेकिन काम तो पूरा हो गया है ना, लड़ाई तो खत्म हो गई ना। तो ahilya बोलते हैं कि नहीं बाबा साहब, ये लड़ाई अभी तक खत्म नहीं हुई है, अब तक तो सिर्फ रानो जी जैसे बागियों का सर कुचला गया है, लेकिन बगावत के बीज अभी भी पूरे मालवा में फैले हुए हैं, उन्हें बिना समय गवाए उखाड़ कर नष्ट करना ही होगा। तो तुकोजी बोलते हैं कि सरकार, ahilya बिल्कुल सही कह रही है, हमने सेंधवा तो जीत लिया है, लेकिन अभी भी गोद के सरदार शमशेर सिंह का सर कुचलना बाकी है। तो ahilya बोलते हैं कि हाँ बाबा साहब, सारे फसाद की जड़ वही है। वैसे बाबा साहब आपको दोबारा तलवार उठाए देखकर हमें बहुत अच्छा लगा। और तभी तुकोजी बोलते हैं कि हाँ सरकार, हमें बहुत अच्छा लगा। तो मल्हारा बोलते हैं कि ahilya, हमारा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है, और तुकोजी तुम्हारे साथ भी कहने की जरूरत नहीं, विजय होकर लौटो। और इसके बाद दिखाया जाता है शमशेर अपने आदमियों से बोलता है कि क्या आप लोगों को अपनी बाजुओं पर भरोसा है? तो सभी लोग बोलते हैं कि जी सरदार भरोसा है। तो शमशेर बोलता है कि तो फिर मैं अपना हक लेकर रहूँगा, और वो हक है मालवा से अलग राज्य है। और तभी सभी लोग बोलने लगते हैं कि हाँ हाँ हक लेकर रहेंगे। और इसके बाद वाड़े का सीन दिखाया जाता है कि सभी लोग मैना बाई की बातें सुनकर हंसने लगते हैं। तो मैना बोलते हैं कि आप लोग तो ऐसे हंस रहे हैं जैसे मैंने कोई चुटकुला सुना दिया हो, और बाबा साहब कह रहे थे कि हमारा विवाह होने वाला है, उसके लिए लड़का देखने जाना है, लेकिन यहाँ तो वो लड़का है ही नहीं, क्या हुआ, कहाँ है वो? तो मैना की आई बोलते हैं कि मैना बड़ों के सामने ऐसे बातें नहीं करते। और तभी गौतमा भाई बोलते हैं कि आओ मेरी गोद में बैठो। तो मैना आकर गौतमा भाई की गोद में बैठ जाती है। और तभी मुक्ता बोलते हैं कि मेरे दादा साहब बहुत बहादुर हैं, वो किसी से नहीं डरते और शर्माते भी नहीं हैं। तो मैना बोलती है कि अगर तुम्हारे दादा साहब इतनी बहादुर है तो वो आते क्यों नहीं, क्या वो डर गए हैं? तो द्वारका भी बोलते हैं कि नहीं, डरते तो नहीं हैं, लेकिन शायद हमारे राजकुमार ये चाहते हैं कि उनकी पत्नी उनसे आकर खुद मिले, तो चलो तुम्हें कक्ष तक लेकर चलते हैं, तो तुम खुद ही उससे मिल लेना। और तभी मैना के पिता गौतमा भाई से बोलते हैं कि मल्हारराव सरकार के लौटने की कोई खबर? तो गौतमा भाई बोलते हैं कि हमने संदेशा भेजा है, सरकार आते ही होंगे। और तभी मैना की आई बोलते हैं कि और छोटी रानी? तो द्वारका भाई बोलते हैं कि वो तो अब सासू बाई बनने वाली है, सबसे ज़्यादा खुश तो वो होगी। और मल्हारराव सरकार और ahilya शीघ्र आती होंगे। और इसके बाद दिखाया जाता है रकमा मालरा के पास आती है और बोलती है कि चलो मालरा आप जल्दी से तैयार हो जाओ।
तो मल्हारराव बोलता है कि क्यों? तो रखमा बोलते हैं कि अच्छा, जैसे तुम्हें तो पता ही नहीं कि कौन आया है। तो मल्हारराव बोलते हैं कि कौन आया हमें तो सच में नहीं पता। तो रखमा बोलते हैं कि अच्छा जाने दो, लेकिन मुझसे तो कुछ नहीं छुपाया तुम्हारी आई साहब ने, पर तुम्हें क्यों कुछ नहीं बताया, ये बात तो ठीक नहीं है। तो मल्हारराव बोलता है कि क्या ठीक नहीं है, और आई साहब कौन सी बात हमें बताने वाली थी। तो रखमा बोलते हैं कि अब तो आई जाने दो तुम्हारी आई साहब को, वही आकर बताएंगी, अभी तो वो प्रजा को खुशियां बटोरने में व्यस्त है, पर देखो ना अपने ही बेटे की खुशियां भूल गई। तो मल्हारराव बोलता है कि हाँ हमें मालूम है, और वो हमेशा ऐसे ही तो करती हैं। तो रखमा बोलते हैं कि मल्हारराव छोड़ो ना, और कहा ना तुम्हारी आई साहब व्यस्त है तो उन्हें माफ़ कर दो। तो मल्हारराव बोलता है कि लेकिन ऐसी भी क्या खुशी की बात है जो आई साहब हमें बताना भूल गई। तो रखमा बोलते हैं कि तुम्हारी शादी तय हो रही है, तुम दूल्हा बनोगे, एकदम उत्सव जैसा माहौल होगा, सभी लोग तुमसे मिलना चाहते हैं, तुम जल्दी से तैयार हो जाओ। तो मल्हारराव बोलता है कि ऐसी शुभ घड़ी में भी आई हमारे साथ नहीं है, और क्या उन्हें पता है कि हमारे लिए रिश्ता आया है। तो रखमा बोलते हैं कि वो तुम्हारी आई साहब हैं, भला उनसे बिना पूछे तुम्हारे रिश्ते की बात आगे बढ़ सकती है, वो सब जानती हैं। तो मल्हारराव बोलता है कि फिर भी वो यहाँ नहीं है। तो रखमा बोलते हैं कि तुम चिंता मत करो, हम बाबा साहब से बात करेंगे। और इसके बाद दिखाया जाता है मल्हारराव ahilya से बोलते हैं कि ahilya एक बार फिर सोच लो, तुम वाड़े में लौट जाओ। तो ahilya बोलते हैं कि बाबा साहब आपकी बात को काटने के लिए माफ़ी चाहती हूँ, लेकिन मैं आपकी आज्ञा का पालन कर रही हूँ। गोहद मुहिम की जिम्मेदारी आपने मुझे सौंपी थी और मैं उसमें विजय होकर ही लौटूंगी। तो मल्हारराव बोलते हैं लगता है अब हमारी बेटी को हम पर भरोसा नहीं है। तो ahilya बोलते कि बाबा साहब आप क्या कह रहे हो, सच बताऊं तो मैंने और तुकोजी बाबूजी ने इस मुहिम के लिए बहुत सारी तैयारियां कर रखी है, युद्ध की रणनीति बनाने में बहुत समय लगा है और हम लक्ष्य के काफ़ी करीब भी हैं। अब ऐसे में समय के साथ साथ बल की भी बर्बादी होगी। अब आप ही तय कर लीजिए कि आपको हम दोनों पर भरोसा है कि हम इस मुहिम से विजय होकर लौटेंगे। तो तुकोजी बोलते हैं कि देखा सरकार, ahilya और भी ज़्यादा जिम्मेदार हो गई है। सरकार आप मालवा की छोटी रानी से उलझने से पहले एक बार सोच लीजिएगा। तो मल्हारराव मुस्कुराते हैं और बोलते हैं कि सही कह रहे हो तुकोजी, ahilya तुम्हारी काबिलियत पर ना तो हमें पहले संदेह था और ना ही अब है, पर मालवा की छोटी रानी के साथ तुम एक आई भी हो और पिछले कुछ दिनों से तुम मालराव और मुक्ता से दूर हो, इसलिए हम चाहते हैं कि तुम वाड़े में लौट जाओ। और हाँ, तुम्हारी सासूबाई ने तुम्हें सासूबाई बनाने का प्रस्ताव रखा है और हमारे से नहीं अप्पा साहब ने हमें संदेशा भेजा है, वो जल्दी अपने परिवार के साथ वाड़े में पहुँचते होंगे। तो मल्हारराव की शादी की बात सुनकर ahilya बहुत खुश हो जाती है। तो मल्हारराव सोचते हैं कि जो गलतियां हमने खंडेराव को समय ना देकर की है वही गलतियां तुम ना दोहराओ ahilya. और तभी ahilya मल्हारराव की तरफ देखती है और बोलती है कि क्या हुआ बाबा साहब। तो मल्हारराव बोलते हैं कि ahilya तुम मल्हारराव की आई हो। तो ahilya बोलते हैं कि मैं मालवा की भी आई हूँ ना, मैं मल्हारराव के प्रति अपना दायित्व तो जरूर निभाऊंगी, मैं उसकी आई हूँ, मैं बस आपसे इतना विनती करती हूँ कि आप मुझे विजय तक का समय दीजिए, फिर हम वाड़ी में लौट जाएंगे। तो मल्हारराव बोलते हैं कि हमें इस बात का गर्व है कि हमने तुम्हें अपना उत्तराधिकारी चुना है। और इसके बाद दिखाया जाता है ahilya और तुकोजी गंगोबा के बताए हुए स्थान पर जाते हैं। और इसी के साथ ही आज का एपिसोड खत्म होता है। और आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा कि गंगोबा ahilya से बोलते हैं कि आप जल्दी वाड़े में लौट जाइए और यहाँ पर मल्हारराव सरकार को भेजिए, क्योंकि गोहद के चक्रव्यूह को भेदना आपके बस की बात नहीं है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस तरह के अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।